दिल्ली के Aam Aadmi Party के चंदे में मिले 2 करोड़ रुपए को लेकर सियासी जंग शुरू हो गई है। BJP का आरोप है कि Arvind kejriwal आंदोलन के दौरान जन लोकपाल, हिंद स्वराज की बात करते थे, लेकिन आज उनकी पार्टी फर्जी कंपनियों के साथ मिलकर काले धन को व्हाइट करने में लगी है।
आपकी आमदनी बमुश्किल एक साल में 10 से 15% बढ़ती है। वो बात अलग है कि Corona में वो और भी घट गई, लेकिन राजनीतिक पार्टियों की आमदनी का ग्राफ हर साल 400 से 500% से ज्यादा बढ़ रहा है। पिछले कुछ सालों में राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाले चंदे में बाढ़ सी आ गई है। इस चंदे की बाढ़ पर BJP ने Aam Aadmi Party पर फर्जी कंपनियों की मिलीभगत कर ब्लैक मनी को व्हाइट मनी करने का आरोप लगाया। BJP का कहना है कि हिंद स्वराज और जन लोकपाल के सिद्धांतों की बात करने वाले केजरीवाल के सांसद और विधायक आज फर्जी कंपनी चला रहे हैं।
आज जिस मुद्दे को लेकर हम आपके बीच में आए हैं वो एक ऐसा मुद्दा है जिसके बारे में जब Aam Aadmi Party जब इन्होंने बनाई थी उससे पहले वो जिस आंदोलन की उपज हैं, लोकपाल के नाम पर, हिंद स्वराज के नाम पर उन्होंने एक बड़ा जन आंदोलन खड़ा किया था और लोगों की आशा और आकांक्षाओं बनकर उभरे थे। आज वो सत्ता में आ गए हैं और वो ऐसी करतूतें कर रहे हैं जो बात वो पहले कहते थे वो सारी बातें झूठी साबित हो रही हैं। उनके जो वो स्वच्छ राजनीति का संकल्प लेकर आए थे और आज ऐसा लग रहा है वो स्वच्छ राजनीति का चकमा दिया था उन्होंने, और वो चकमा आज लोगों को समझ में आ रहा है जब Aam Aadmi Party काले धन को सफेद करने में लगी हुई है।
Aam Aadmi Party को नौकरी में एक तय रकम पर टैक्स देना होता है, लेकिन राजनीति का आलम देखिए, राजनीतिक दलों को मिलने वाले चंदे पर आयकर पर छूट मिली हुई है। विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष का कहना है कि आयकर विभाग को Aam Aadmi Party को 2015 से लेकर अब तक के मिले चंदे पर आयकर छूट खत्म कर 35% टैक्स लेना चाहिए। साथ ही ईडी को अवैध रूप से मिले 2 करोड़ रुपए को जब्त कर मौजूदा वक्त में रहे पार्टी के पदाधिकारियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए।
तो 2015 के बाद जो भी चंदा आया है Arvind kejriwal की पार्टी के पास, उसके ऊपर 35% टैक्स लगना चाहिए। और अध्यक्ष जी, हम ये भी मांग करना चाहते हैं कि जो इनको आयकर विभाग से जो छूट मिली है वह चंदे के ऊपर मिली है, अगर आपने उसका दुरुपयोग किया है तो जो छूट मिली है आयकर विभाग से, आयकर विभाग इस छूट को रद्द करे। तीसरा, जैसे मैंने आपको कहा कि 2 करोड़ रुपया ईडी तुरंत जब्त करे और 300% पेनल्टी तब से लेकर अभी तक इनसे वसूली जाए और इनकी पार्टी के जो भी पदाधिकारी थे उनके खिलाफ क्रिमिनल केस रजिस्टर करके उनके खिलाफ केस चलना चाहिए। ये मैं अपनी ओर से और अपने सभी विधायकों की ओर से आदरणीय अध्यक्ष जी, मैं आपकी उपस्थिति में सरकार से और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से मांग करना चाहता हूं।
सार्वजनिक मंचों में से हर राजनीतिक पार्टी व्यवस्था में पारदर्शिता लाने की बात करती है। चंदे के लेन देन पर ये पार्टियां एक दूसरे पर सवाल उठाती हैं। खुद की गतिविधियों को पारदर्शी बताने वाले राजनीतिक दल अपनी वेबसाइट पर चंदे की जानकारी तक नहीं देते, जबकि कई पार्टियां तो ऐसी हैं जिन्होंने वेबसाइट से डोनेशन शब्द ही हटा दिया। अब आप ही सोचिए ये कैसी पारदर्शिता है। Anil Kumar Singh, total news, Delhi.